हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का Highway classes पर। आज हम आप लोगों को CI से नेक्स्ट ट्रिक सिखाने जा रहे हैं। इसमें आपको मैं जो ट्रिक सिखाऊंगा वो लिमिटेड सवाल पर लगेगी। अब आप कहो कि जो सवाल आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं और अगर आप कोई स्पेशल सवाल बनाना चाहोगे तो उस पर नहीं अप्लाई होगी। मैं स्पष्ट रूप से पहले ही बता दे रहा हूँ, क्योंकि आपको बेसिक समझना ही चाहिए। कभी कभार क्या होता है, टाइम कम होता है, सवाल ज़्यादा अटेंड करने होते हैं और इस टाइप के अगर आपके पास सवाल आ जाते हैं तो उनको आप बहुत जल्दी कर पाओगे, बहुत जल्दी कर पाओगे, दो से तीन सेकंड में। और अन्यथा इस सवाल को लगाने में, चक्रवृद्धि ब्याज के सवाल को लगाने में आपको काफ़ी टाइम देना पड़ता है। लेकिन जो मैं सवाल बताने जा रहा हूँ वो स्पष्ट रूप से सीधे सीधे सवाल हैं। देखो कैसे कह रहा है, कितने प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर से चार हज़ार रुपये तीन वर्ष में चार हज़ार छः सौ तीस रुपये हो जाएंगे। अगर इसको बेसिक से लगाया जाए ऐसे करके, ए बराबर P one plus R upon hundred to power T, तो ये सही तरीका है। अगर आप इस तरीके से अप्लाई कर पा रहे हो, अगर आप इस तरीके से सीख जा रहे हो तो अच्छी बात है, लेकिन आप इस तरीकों को भी सीख लो, क्योंकि आ, क्या होता है, कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। अगर आपका टाइम सेव हो जाएगा तो और जो बाकी सवाल बचे हुए हैं उन पर भी आप लगा पाओगे। लेकिन जब कठिन सवाल आएंगे, जैसे यहाँ समय तीन वर्ष दिया गया है, तो यहाँ तीन वर्ष की जगह पर थोड़ा सा चेंज करे वो, जैसे वो करे कि ढाई वर्ष, तो आपको थोड़ा सजगता से इसका प्रयोग करना पड़ेगा। जैसे ढाई वर्ष है तो ढाई वर्ष को हम लोग लिखेंगे दो दूनी चार और एक पाँच बटा दो, तो फिर पाँच बटा दो है। इस तरीके से हम लोग सही रूप से यहाँ पर समझेंगे। पहले समझिए कैसे इसको करना है। हम हम लोग बेसिक पर बात नहीं करेंगे, हम सिर्फ ट्रिक की बात करेंगे। हम आपको सिर्फ ट्रिक बताएंगे और आपको कुछ नहीं, ट्रिक बताएंगे सिंपली। अब देखिए कैसे करना है इस सवाल को, सबसे पहले समझते हैं। कितने प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से चार हजार रुपये तीन वर्ष में चार हजार छह सौ तीस रुपये हो जाएंगे। आप समझते हैं ये क्या है, ये है मूलधन, इसका नाम है पी, और ये क्या है, ये है मिश्रधन, ठीक है, ये, और बाकी ये तो समय दिया गया है। अब आपको करना कैसे है, अब देखिए सबसे पहले स्पष्ट रूप से आपको इन दोनों में अंतर करना है। चार हजार छह सौ तीस, चार हजार में और चार हजार छह सौ तीस में अंतर करेंगे तो कितना आ जाएगा, छह सौ तीस दशमलव पाँच ऐसे करके कुछ आएगा, ठीक इतना ही आएगा ऐसे करके क्या। और बटे में आपको मूलधन से भाग कराना है, मूलधन कितना है चार हजार। अब इसमें भी आप स्पष्ट रूप से समझ लो, ये जो दशमलव लगा है इससे में कोई लेना देना नहीं, बटे में जो तीन जीरो लगे हैं इससे में कोई लेना देना नहीं, बस आपको दो अंकों तक यहाँ पर लिख देना जो भी आए। जैसे आप जब भाग करेंगे तो दो अंक तक क्या आएगा, जैसे पॉइंट हटा के दो जीरो और बढ़ जाएंगे, और इससे हमें कोई लेना देना नहीं, बस आप चार से भाग करो दो अंक तक, तो चार एकम चार बच गया कितना, दो हो गए तेईस और चार पंचे बीस, ठीक है, पंद्रह आया। तो बस हमको पंद्रह से मतलब है और किसी दशमलव कोई से मतलब नहीं है। तो अब ये समझ रहे हैं, तो ये तीन वर्ष में दर कितनी हुई पंद्रह, तो एक वर्ष में कितनी हुई, तीन से भाग कर लो, तो यहाँ राइट आंसर है, दर का मान कितना आ गया, पाँच परसेंट आ गया। अब चाहें तो आप इस तरीके से लगा के देख लो तो भी आएगा, और इस तरीके से आओ तो भी आएगा। हमको इस सवाल को लगाने में एक सेकंड लगेगा, क्यों? क्योंकि 4000 और 4630 में हमको अंतर दिख रहा है, तिरसठ पहले हमने देख लिए और तिरसठ को हमको जब चार से भाग करेंगे तो पंद्रह ही आएगा, क्योंकि पंद्रह चौकू साठ होता है। तो तीन वर्षों में इधर पंद्रह हुई, तो एक वर्ष में तीन से भाग करेंगे तो पाँच परसेंट यहाँ पर राइट आंसर है। तो इस तरीके से आप अपने सवाल को आसान कर सकते हैं। ऐसा ही सवाल एक और है, वो भी हम लोग देख लेते हैं। देखो पाँच हजार रुपये थे, कितने प्रतिशत वार्षिक दर से तीन वर्ष में, अच्छा ये कोई जरूरी नहीं तीन वर्ष के लिए, चार वर्ष, पाँच वर्ष या एक वर्ष, डेढ़ वर्ष पे अप्लाई कर सकते हो अच्छे से अगर आप अप्लाई करना चाहो तो। पाँच हजार के कितने हो गए, छः हजार दो सौ अट्ठानवे दशमलव पाँच छः हो गया। अब हम जानते हैं ब्याज कितना मिला हमें, पाँच हजार से छः हजार दो सौ, छः हजार दो सौ अट्ठानवे हो गया, मतलब बारह सौ अट्ठानवे के समथिंग ब्याज मिला है। लेकिन इस पूरी वैल्यू को ना लिखें, सिर्फ आप दो अंक लिख लीजिए और पाँच हज़ार से भाग कराओ। अब इस पाँच हज़ार से हमें कोई लेना देना नहीं, बस जो भी दो अंक आ जाएंगे उससे मतलब है। तो पाँच दूनी दस, अब दो बच गए हो गए उनतीस, पचम पच्चीस, तो पचम पच्चीस, पच्चीस आया है, तो तीन वर्षों में दर पच्चीस है और तीन से भाग करेंगे तो तीन से भाग जा रहा है आठ बार, तो राइट आंसर है आठ परसेंट। अब जो बच गया है तीन अट्ठे चौबीस, एक बचा है, उस एक से हमें कोई लेना देना नहीं, आपको ऑप्शन तुरंत आठ परसेंट मिल जाएगा, उसमें आपको कोई टेंशन वाली बात नहीं, क्योंकि जो हम ये लॉजिक लगा रहे हैं ये गलत है, ये तरीका गलत है। कहो क्यों? क्योंकि ऐसा नहीं होता है। चक्रवृद्धि ब्याज में आप इतने सिंपल से सवाल नहीं लगा सकते हो, ये तरीके गलत हैं, लेकिन हम अपने कंपटीशन को निकालना चाह रहे हैं तो आप इस तरीके को अप्लाई करके अपना काम चला सकते हैं। मतलब ये एक्यूरेट आंसर नहीं देता है, ठीक है, ये चीज़ आप समझ लीजिए, क्योंकि बस इसमें काम चलेगा और बस हमको काम ही चलाना है, कैसे ना कैसे मेरी जो क्वेश्चन है वो अटेम्प्ट हो जाए जल्दी से जल्दी, ठीक है। तो आप इसको अप्लाई करिए एक से दो जगह पर, जहां पे अप्लाई ना हो तो हमें आप बताइएगा, ठीक है। चलिए तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। सबसे पहले देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें तो अब हम लोग टाइम निकालना सीखने जा रहे हैं। पाँच हजार रुपये आठ परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से कितने वर्ष में पाँच हजार आठ सौ बत्तीस हो जाएंगे? आप समझ रहे हो, पाँच हजार रुपये थे, पाँच हजार आठ सौ बत्तीस हो गए, इसका मतलब ब्याज कितना मिला, आठ सौ बत्तीस ब्याज मिला है, ठीक है। अब आपको पाँच हजार से भाग कराना है और वो भी दो अंक तक, तो पाँच से भाग कराओ, तो जब आप पाँच से भाग कराएंगे तो पाँच एकम पाँच, मतलब सोलह पंचासी, लगभग सोलह बार जाएगा। और इसमें आप देखो कितने वर्षों में, मतलब ये आठ से दर सोलह हो गई, आठ से दर सोलह हो गई, कितने वर्ष लगे होंगे, आठ दूनी सोलह होता है, मतलब आ, कितने साल में ये सोलह हुई होगी, दो वर्ष में। तो राइट आंसर इसका क्या है, दो वर्ष है। ठीक है, ऐसा ही एक और सवाल समझते हैं, फिर आपको और समझ में आएगा। जैसे ही नीचे वाला आप सवाल जब देख रहे होंगे, ये लिखा हुआ है चार हजार रुपये पाँच प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर से कितने वर्ष में चार हजार छह सौ तीस, तो चार हजार से छह सौ तीस तो पूरा मत लिखा करो, बस तिरसठ लिखो, मतलब तिरसठ का मतलब है छह सौ तीस भी लिखना चाहो तो लिख लो भाई, चार हजार थे छह सौ तीस हो गया, दशमलव पचास मत लिखो। अब चार हजार से भाग कराओ, चार हजार के चक्कर मत पड़ो, बस आप चार से भाग कराओ, तिरसठ लिखो, ये जीरो भी मत लिखो, दो दो डिजिट लिख लो, जब दो ही लेनी है तो आप भाग कराओगे तो पंद्रह आएगा, तो पाँच परसेंट से पंद्रह परसेंट पर आ गए, कितना समय लगेगा, पाँच तीन पंद्रह होता है ना, या तो आप पाँच से भाग करा लो, तो यहाँ राइट आंसर क्या है, तीन वर्ष है। तो अब इन सवालों को आप ओरिजिनल मेथड से लगाओ और इस वाले मेथड से लगाओ, फिर कंपेयर करके देखो और समझ समझ के चलो, फिर देखो आपको कितना अच्छा लगता है ये वाला मेथड, क्योंकि इसमें टाइम कम लगेगा। ठीक है, हाँ इसमें आप गुणा भाग से भी बचेंगे, थोड़ा सा टाइम कम लगेगा, ये चीज़ मेरी माननी है। अगर आपको इसमें सिंपल से सवाल ऐसे आते हैं तो अगर आपको ये मेथड ध्यान रखता है तो कोई गलत बात नहीं है, आप एकदम से लगाइए और अपना आंसर आगे बढ़िए। ठीक है, इसमें हम लोग इतना ही रखते हैं। आपको कैसा लगा, आ, ऐसे ही ट्रिकों के साथ अगर आप सीखना चाहते हैं मैथ को तो आप बने रहिए Highway classes यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है अतुल सिंह, मैं आपको चार से पाँच सालों से आपको मैथ्स पढ़ा रहा हूँ। ठीक है, तो कोई दिक्कत वाली बात होगी नहीं, अच्छे से कॉन्सेप्ट मैं आपको क्लियर कर दूंगा। ओके, धन्यवाद।